नमस्ते फ्रेंड्स मैं हूँ सिमा प्रिया आज मैं आपके सामने लेकर आई हूँ डॉक्स बाथ डे तो मेरी ये हाथ में जो डॉक्स अब देख रहे हो इसके नाम है मीकी और आज मैं उसको पानी के साथ सैंपू के साथ नहलाने के लिए कोशिज करूँगी आज तो ब्रहस् अच्छी तरह धूप निकल आए है तो सोचा आज मैं उसको नहलाने के लिए कोशिज करूँगी तो सोंबार मैं इसलिए नहलाने के लिए दीन एक तैयार किया है क्यूंकि उस दिन दो पहर में मेरा हस्बेंड खाने के लिए नहीं आती है तो जंजट कम रहता है तो हम मीकी को नहलाने के दिन तैयार किया है लेकिन आप सोच रहे तो आज तो सोंबार नहीं है तो बिस पतिबार है बिस पतिबार सिमा प्रिया उसको मीकी को क्यूं नहलाने के लिए सुरू कर दिया है क्यूंकि आज बहुत धूप निकल आए है और सोंबार मंगल बहुत ही ब ही आ पाए और हम चात पे ही यहां पे नल है पानी है और खुला जगह भी है इसी लिए हम इसको जब से यह फास्ट बात इसको मैंने शुरू किया है तब से लेकर आज तक मैं चात पे ही इसको ले आकर नहलाती हूँ और यह जो सेंपू मैंने दिखाई है यह इसके सरीर के उपर थोड़ा सा कहां से नाजने यह कीरे लेकर आए गए तो कीरे के लिए यह सेंपू बहुत ही लाब दाएक है तो इसलिए मैं यह सेंपू इस्तेमाल कर रही हूँ पहले तो मैं मीकी के जो पूरा उसका जो फार है इ अच्छी तरह गीला कर लिया है पानी से और गीला करने के बाद मैं सेंपू से थोड़ा सा ज्जांग बना कर और सेंपू से अच्छी तरह रगर रगर कर इसको गंधे की कीरा सब कुछ निकल जाता है और अच्छा भी है बहुत लाब दाएक है तो आप देख सकते हो आज का भ्लौक सिर्फ डॉक्स देही है तो में अपने मीकी को कैसे नहलाती हूँ बस यह दिखाने के के लिए मैं वीडियो बनाई हूँ और छोटी बेटी मेरा कैमेरा पकर के वीडियो मैं बना रही है तो थोड़ा कर दिजिएगा और ना जाने उसको साइध मेरे चोटी बेटी जान बुच कर नहीं बसान जाने से गलतिया गलतियों से कैमेरा का लेंस के सामने वो अपने उंगलिया लेकर आए है तो थोड़ा सा दिए दिखने में आपको अधिकत हो रही है मैं समझ सकती हूं लेकिन यह जो स झोटी बेटी को बोला जो तुम आ कर यह सूट करो और अभी तो में फिलाली पानी से ढोकर इसको साफ कर दूँगी इसकी सरीर के उपर जो भी ज्याव है को मैं उटर दूंगी तो अभी पानी से मैं उसको अच्छी तरह जो सैंपू का ज्याव है उसको अच्छी तरह साफ कर रही हूं और अब स्कते हो बहुत ही ilamak कर रहे हैं तो यह हो जाने के बाद मैं तावल से और वह उसका अच्छ highway अलग सी तोईला है उसके लिए अलग सी तोईला है तो अलग तोईले से हम उसको अच्छी तरह पोच पोच के एकदम सुखा कर देंगे और बाहर में तो धूप है तो ठीक है आप इंजोई कर रही है अलग स्पीना में तोईला है तो ऑट पिक र कर दोप प्रशन थाध रहा है झाल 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 झाल